कोई जांच वाँच ज़्यादा पूछताछ नहीं, एक दो घंटे की दिखाने के लिए रेड वेड करती है। लेकिन इसके बावजूद अब तक एक रुपए की रिकवरी कहीं नहीं मिली, एक कोई ठोस सबूत नहीं है। पाँच करोड़ रुपया दिया अरेस्ट के पाँच दिन बाद, पचास करोड़ रुपया दिया अरेस्ट के एक साल बाद, तभी भी वो अक्यूज्ड हैं, लेकिन अब अप्रूवर बन गए।
देश की राजधानी दिल्ली में ईडी ने दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal को आधी रात में गिरफ्तार कर लिया। ऐसे में सियासी हलचल देश की राजधानी दिल्ली में इस समय हो रही है। aam aadmi party लगातार सड़क पर संघर्ष कर रही है, वहीं दूसरी तरफ bjp कह रही है कि ये तो होना ही था। ऐसे में हमारे साथ बातचीत करने के लिए aam aadmi party के नेशनल स्पोक्स पर्सन jasmine Shah भी हमारे साथ इस समय मौजूद हैं। सर, बताइए कि जो पूरा घटनाक्रम दिल्ली में हो रहा है, किस तरीके से आप लोग इस घटनाक्रम को देखते हैं और आखिर क्यों ईडी ने आधी रात में आकर अचानक Arvind kejriwal जी को गिरफ्तार किया है?
देखिए, आज ये देश के लिए दुर्भाग्य की बात है कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि एक सिटिंग मुख्यमंत्री को, वर्तमान मुख्यमंत्री को आधी रात में ईडी आती है और कोई जांच वाँच ज़्यादा पूछताछ नहीं, एक दो घंटे की दिखाने के लिए रेड वेड करती है और फिर कहती है कि अब हमने घोषित कर दिया कि आप इस पूरे स्कैम के किंग पिन हो और इसलिए हम आपको घर पे ले जाएंगे, हम आपको अरेस्ट करके ईडी ले जाएंगे। ये शराब घोटाला है क्या? क्योंकि कई बार पिछले दो सालों से भाजपा चिल्ला चिल्ला के कह रही है कि इतना बड़ा घोटाला, इतना बड़ा घोटाला, कई हजारों करोड़ का घोटाला। दो साल से भाजपा ने देश की तमाम इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी, ईडी, सीबीआई, सारे कामकाज छोड़ के aam aadmi party के इस कथित शराब घोटाले के पीछे उन्होंने छोड़ दिया है। पाँच सौ से ज़्यादा रेड हुई हैं, एक हज़ार से ज़्यादा विटनेसेस समन किए जा रहे हैं, उनके बयान दर्ज किए जा चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद अब तक एक रुपए की रिकवरी कहीं नहीं मिली, एक कोई ठोस सबूत नहीं है जो इनको अब तक मिला है, ना किसी कार्यकर्ता के पास, ना किसी aam aadmi party के नेता या मिनिस्टर के पास। इसके बावजूद इन्होंने तीन तीन चार चार, पहली बार देश में हो रहा है कि देश के किसी पॉलिटिकल पार्टी के नंबर वन टू थ्री फोर सबको आपने जेल में डाल दिया, एक ऐसे फर्जी मुकदमे में जिसमें कोई पैसा नहीं है, कोई ट्रेल नहीं है। तो सवाल जरूर पूछा जाएगा कि इतना पैसा अगर घोटाला अगर हुआ है तो पैसा कहाँ गया। अब बात आ जाती है इलेक्टोरल बॉन्ड की, क्योंकि अब तक तो पैसा ईडी को भी नहीं मिला है। जो तमाम पूरा केस उन्होंने रचा था वो रचा था केवल और केवल इस आधार पे कि नहीं, हमारे कुछ गवाह हैं, सरकारी गवाह हैं, उन्होंने बयान दिए हैं कि मैं फला फला बंदे को मिला था, मैंने उतने पैसे दिए, सबूत कोई नहीं है। लेकिन हमने सवाल वही पूछा कि आप गवाहों के आधार पे अगर आप जेल में सबको डालना शुरू कर दो तो गवाह से आप कुछ भी बुला दो, क्योंकि ये कई ऐसे गवाह हैं जिन्होंने पहली बार दूसरी बार कुछ ऐसा स्टेटमेंट दिया था कि नहीं हमारा तो कोई काम ही नहीं है, हम किसी से मिले ही नहीं है, कोई ब्राइब ही नहीं पे करी है। लेकिन फिर उसको ईडी ने जबरन जेल में डाल दिया, चार चार महीने छः छः महीने जेल में रखा और फिर उनका एक हृदय परिवर्तन होता है, उनको याद आ जाता है कि नहीं, मैंने एक्चुअली मैं Arvind kejriwal से मिला था, मैंने इतने पैसे की लेन देन करी थी। तो इन लोगों के सरकारी गवाहों के बयान के आधार पर उन्होंने ये पूरा केस रचा है। और सबसे इसमें जो अहम किरदार हैं वो हैं शरत चंद्र रेड्डी। और शरत चंद्र रेड्डी प्राइम विटनेस माने जाते हैं। ईडी ने जब इनको चार्जशीट उन्होंने दर्ज करी थी तो इनको कहा था कि ये किंगपिन है।
मैं आपको मैं आपको सर टोकूंगा, शरद चंद्र रेड्डी, आज भी आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस नाम को लिया है। bjp दफ्तर में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर से भी आज हम लोगों ने सवाल पूछा था इस नाम पर। उन्होंने कहा कि ये तो फंडिंग का मसला है, ये तो हुआ है। आप भी मुस्कुरा रहे हैं, है क्या ये शरद चंद्र रेड्डी, क्या है पूरा मसला?
शरत चंद्र रेड्डी एक ऐसी चाबी है जिसको लगाने से ये पूरा केस सॉल्व हो जाता है। तो मैं चाहता हूं कि आपके दर्शक और आप इसको थोड़ा गौर से सुनें, क्योंकि दो साल से जिस कथित शराब घोटाले में इतनी जांच हुई, एक रुपया नहीं मिला, तो सवाल हम भी पूछ रहे हैं कि अगर आप कह रहे हैं इतना घोटाला है तो पैसा कहाँ गया? तो शरद चंद्र रेड्डी इस केस के पहले किंगपिन कहे गए थे। ईडी ने कहा कि ये किंगपिन है, ये हैदराबाद के व्यापारी हैं, इनको कहा जाता है कि एक साउथ ग्रुप करके इन्होंने बनाया और इसलिए कहा, ईडी खुद कहती कि ये ये किंगपिन है इस पूरे मैटर के। अब निकल के आया है इलेक्टोरल बॉन्ड का डेटा, 48 घंटे हुए हैं कि इलेक्टोरल बॉन्ड का डेटा इलेक्शन कमीशन ने अपनी वेबसाइट में डाला। अब पता चल रहा है कि 10 नवंबर को जब शरद चंद्र रेड्डी अरेस्ट होते हैं तो उसके पाँच दिन बाद वो जाके bjp के खाते में पाँच करोड़ का इलेक्टोरल बॉन्ड का चंदा जमा कर देते हैं। और जैसे पंछी आज़ाद होता है, बाहर जाके गवर्नमेंट का अप्रूवर बन जाता है, मतलब सरकार जो बोलेगी आप वो बोलोगे। तो इसके आधार पर यह पूरा केस बनाया गया है। और अंतिम कड़ी जो सबसे महत्वपूर्ण है कि जून में उसे सर गवर्नमेंट अप्रूवल बना जाता है जून 2023 में, नवंबर 2023 में, 8 नवंबर 2023 स्पेसिफिक डेट में दे रहा हूँ, 8 नवंबर 2023 में शरद चंद्र रेड्डी तीन कंपनियों के द्वारा 50 करोड़ रुपए भाजपा के अकाउंट में इलेक्टोरल बॉन्ड के थ्रू जमा कराता है। एक दिन में जमानत भी मिल गई उसे, गवर्नमेंट का अप्रूवर भी बन गया, मतलब गवर्नमेंट का तोता भी बन गया।
अच्छा, जमानत जमानत पे आने के बाद।
और उसके बाद क्योंकि डर तो हमेशा बना रहता है कि ये लोग वापस मेरे ऊपर ना चढ़ जाए, तो अब 50 करोड़ रुपए और bjp को दे दिए, तो अब तो उसके बाद सब चंगासी हो गया। एक फर्जी मुकदमा करके नकली बयान के द्वारा aam aadmi party के नेताओं को तो जेल में डाल दिया। मनीष सिसोदिया जी एक साल से ऊपर जेल में है, सत्येंद्र जैन जी भी जेल में है, अब Arvind kejriwal जी को रिमांड पे आपने रखा है। और दूसरी तरफ उन्हीं शराब कारोबारियों के थ्रू जो मनी लॉन्ड्रिंग का मैटर है, जो प्रोसीड्स ऑफ क्राइम कहलाता है, जो बहुत गंभीर एक मसला है, उसके 60 करोड़ रुपए आप अपने बैंक अकाउंट में आपने ले लिया। तो कितना बड़ा मतलब आज तमाशा हो गया देश के साथ। और ये तथ्य इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के वेबसाइट में, अच्छा उन्होंने भी बहुत कोशिश करी कि ये तथ्य बाहर ना आए। आपको पता है कि जब ये डेटा पूछा गया था तो एसबीआई ने क्या बोला था कि नहीं हमें तो तीन महीने लगेंगे। वो तो शुक्र है प्रभु का कि वो सुप्रीम कोर्ट के थ्रू उन्होंने इंटरवीन किया और सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि कुछ नहीं चलेगा, आप जितना भी विरोध करते रहिए, हमने आपको डायरेक्शन दिए तो आपको ये सार्वजनिक करना पड़ेगा। जैसे सार्वजनिक किया, ये पूरा कथित शराब घोटाला अपने आप सुलझ गया। ये पहली बार नहीं है, पिछले दस सालों में आपको जानकर ताज्जुब होगा, aam aadmi party और उनके नेताओं पर 230 मुकदमे चल रहे हैं, 230 मुकदमे।
देश में इतना बड़ा पॉलिटिकल विच हंट किसी पार्टी के ऊपर नहीं हुआ होगा। अच्छा, इसमें से कितने मुकदमे ट्रायल में गए और कन्विक्शन मिला? शून्य, जीरो। मतलब आपका पूरा प्रयास है कि इनको कैसे ना कैसे आप इनको प्रताड़ित करें। इसलिए आज देखिए हेमंत सोरेन वो जेल में चले गए, Arvind kejriwal और तमाम aam aadmi party के शीर्ष नेतृत्व को जेल में, कई और जो सीएम हैं या राजनीतिक परिवार हैं विपक्ष में, उनके ऊपर खतरा मंडरा रहा है। और कांग्रेस के तो पूरा अकाउंट ही इन्होंने फ्रीज कर दिया। तो एक तरफ आप आप कहना क्या चाह रहे हो देश के और दुनिया को?
तो आप तो सर बता रहे हैं कि ये तो पूरी तरह साजिश है, लेकिन bjp तो अभी भी कह रही है कि अपराध आप लोगों ने बहुत संगीन किया। आज आपसे इस्तीफा भी मांग रहे थे वो लोग Arvind kejriwal से राजघाट पर खड़े होकर के, कह रहे हैं आप लोगों को बेल भी नहीं मिलने वाली। हमने पूछा कि हो सकता है कोर्ट से राहत मिल जाए, वो कह रहे हैं कि बेल नहीं मिलेगी आप लोगों को, आप लोग अंदर रहेंगे, गंभीर अपराध किया है।
देखिए, यही इनका मकसद है कि आ, मैंने बार बार मैं क्या कहता हूँ कि देखिए, किसी भी लोकतंत्र में आपके राजनीतिक विपक्षी पार्टियाँ होती हैं, हर हर लोकतंत्र में होती है, लेकिन आप उनको चुनावी मैदान में लड़ते हो, आप लोगों तक अपनी बात पहुंचाते हो और लोगों पर छोड़ते हैं कि कौन पार्टी जीते या हारे। आज भाजपा चाहती कि लोग ना चाहे, लोगों को वोट डालने का मौका ही ना दे, हम सीधा इस्तीफा ले लें Arvind kejriwal जी से, इनको कैसे भी करके जेल में डाल दें।
bjp के जितने भी आरोप हैं उस पर आपने जवाब दिया है, आपने पार्टी का पक्ष रखा है, आपने शरद चंद्र रेड्डी का मुद्दा बताया कि आखिर ये क्या पूरा मुद्दा है। लेकिन अब भविष्य, अब दिल्ली पे जो सड़क पे खड़ा हुआ दिल्ली का जो आम आदमी है वो ये सोच रहा है पार्टी का भविष्य क्या होगा। हम लोग गुजरते हैं तो वो कहते हैं Arvind kejriwal कब आएंगे, कौन सरकार चलाएगा, क्या क्या सोचा है अब आप लोग?
देखिए, दिल्ली के लोगों का हक है कि वो डिसाइड करें कि उनका मुख्यमंत्री कौन होगा। Arvind kejriwal जी आज एक पॉलिटिकल प्रिजनर हैं, उन्होंने कोई क्राइम नहीं किया, पूरी तरह से निर्दोष हैं। और अगर दिल्ली की जनता ने उन्हें मुख्यमंत्री की गद्दी सौंपी है, उनको काम करने का एक ये दिया है, ब्लेसिंग दिया है, तो वो काम करेंगे। ऐसा कहीं संविधान में नहीं लिखा है कि सिटिंग चीफ मिनिस्टर को जब आपने कहा केस ट्रायल तक भी नहीं पहुंचा है, आप उनको बंद कर दोगे और वो आप एक्सपेक्ट करोगे कि वो वेकेट कर लेंगे अपनी सीट। तो जेल से चलेगी सरकार, बिल्कुल अच्छी तरीके से चलेगी। बड़ी बड़ी चीज़ें इस देश की राजनीति में Arvind kejriwal जी ने करी है जो किसी ने सोचा था संभव भी नहीं है। सरकारी स्कूल को प्राइवेट से बेहतर बनाना, विश्व स्तरीय बनाना, कभी किसी ने सोचा था इस देश में? हुआ। बिजली मुफ्त हो रही है, महिलाओं के लिए बस यात्रा मुफ्त हो रही है, तो सारे सारे तमाम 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 जो काम है वो हम करेंगे। मैंने कहा Arvind kejriwal जी देश के लिए एक आदर्श हैं, पूरी देश की जनता के लिए आदर्श हैं। चुनाव aam aadmi party लड़ रही है, केवल एक नेता नहीं लड़ रहा है। और Arvind kejriwal जी जहाँ पे हो, हो उनके आदर्श हमारे साथ हैं। और मैं वापस ये भी कह दूं कि ये इतना खोखला, इतना फेक केस है कि आज नहीं तो कल, मेरी उम्मीद है कि कुछ दिनों तक वेट कर लीजिए। आज aam aadmi party high court तक पहुंची है, निचली कोर्ट ने रिमांड पे हमारे पक्ष में नहीं दिया था जजमेंट, तो हम हाई कोर्ट पहुंचे, उसके बाद सर्वोच्च न्यायालय भी जाएंगे। हमें ज़रूर उम्मीद है, हमें इस देश के संविधान पर भरोसा है, देश की जो कानून प्रणाली है, जस्ट जजेस हैं एंड लीगल सिस्टम है, उस पर भरोसा है। तो आज नहीं तो कल सच की हमेशा जीत होती है। तो Arvind kejriwal जी के साथ आज देश की जनता खड़ी है और जहां जहां आम आदमी पार्टी लड़ेगी, देश की जनता हमारे लिए वोट डालेगी।
धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। तो jasmine Shah जी थे, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं आम आदमी पार्टी के, साफ तौर पर कहते हुए कि आज नहीं तो कल कोर्ट से राहत मिलेगी, केस पूरी तरह बोगस साबित होगा, लेकिन उतनी ही दमदारी के साथ में, उतनी ही ताकत के साथ में आम आदमी पार्टी देश की जनता के बीच में जाएगी और लोकसभा का चुनाव पूरी दमदारी के साथ में लड़ेगी। साथ ही साथ शरद चंद्र रेड्डी, एक ऐसा नाम जो कि आम जनमानस को बता रहे हैं jasmine Shah कि आखिर क्यों उन्हें जमानत दी गई, कैसे उन्होंने bjp के लिए फंडिंग की, ऐसे तमाम सवाल और ऐसे तमाम जवाब यहाँ पर दिए गए हैं। वीडियो जर्नलिस्ट मुकेश कुमार के साथ मणिदीप शर्मा, न्यूज़ नेशन।